अभी सूबा का समय सूबा के लगए साड़े आठ बज रहे हूंगे क्या कि मैं भी पूजा करके आई हूँ प्यूस लग की बाहर पढ़ने के लिए बठे हुए हैं मैं बना रहे हूँ उनकी पसंद काना स्ता ह्लांके फर्माज तो बहुत दिन से चल रहा था पास्ता और एडली दोनों का चल रहा था तो मेरे आई बनता है जैसे प्यूस के पापा कहीं जाते आते तब मैंने कि उनसे पिछे से बनाती हूं उनके सामने ने बनाती हूं उनको पास्ता खाना तो पसंद है नहीं वो खाने भी नहीं देते किसी को क्यांकि मुझे भी पता यह चीज आप सब को alle चीज नहीं है तो रहा नहीं बनता है जैसे कभी 6 माइना से 12 माइना से ऐसे बने बन गया तो दूसरा चीज है मेरे घर इड़ना रेही हूँ प्लिसा नहीं और दो फोसे मूंस्ट पसंद कर करote मेरे बनाऊंगी पर पाने लगेगा ताजह दही को पसंद रहता तो चतनी जब बनाऊंगी तो उसी में घटा डालोंगी दाल बनाऊंगी दाल बिमादी तो एसे संबर ने बनाती हूं पर छोग जैसे नोर्मल डाल में थोड़ा-सा कम सामान डालते हैं ये लिग जो बना रहे इस में ज्यादा सामान डालती हूँ तो अच्छा लगता है वैसे शकी तो साम पर डाली बूलते हैं कि टेस्ट आशा रए तो सूजで को मने चाल लिए है निम्हें बज़ती में छोड़ दिया है तो जैदा ठाइट क्या कि लिए है ज्यादा डीक्स अिर cu जृती है होता है तो उन्हैया सुटी लिए में झाला है तो चुरकी नो पानी डैला है तो लूंगे विष्टी में घेले नकर दो मैं जाँ खरना कि शाडु सब्यकी कर दो कि अरकार के लुज़ते हैं तो इसको पूल है थोड़ा टाइम ज्यादा लगता है तु इसलिए शाधा देने तूम एक हमोते हैं उत्हाला अजुष्टी को दिने भी सब्सक्राइब गनता है वह रहां पहलता है je लशुन तो ने डालोंगे हरी मिची यही सब काट लोंगी चोपर में चौपकर करके रख लोंगी डाल चोक लगाने के लिए डाल में मैं केवल अरर का डाल नहीं डालती हूं जैसे अरर का ज्यादा डाल देती हूं तो उससे टेस्ट थोड़ा सा अलग हो जाता है हालांकि सांबर में के लरर का डाल पड़ता है तो कभी कवार वो भी डाल देती हूं कभी कवार थोड़ा सा मिक्स भी इसमें मिक्स कर देती हूं तो अच्छा लगता है मेरे याज जैसा पसंद किया जाता है वैसा मैं बनाती हूं जरूरी नहीं है कि सांबर डाल बनाओ तो उ वे उसका सब्जी कर देते अटादेते उसके बाद खाते के लगता है कि वह बदाल को वह बत्ला होता है इस लिए मैं न Colin आती अपाने लिए जू खाते तो अजित इसके खाते ईंटा बनाओंगी। इसलिए मैंने थोड़ा सा ज्यादा ले लिया है फिर ये वाला दाल पता ने क्या हो और टेस्ट ज्यादा अच्छा लगता है तो जैसे रोटी के साथ भी खाऊ तो अच्छा लगता है चावल के साथ भी खाऊ तो अच्छा लगता है इसलिए थोड़ा सा ज्यादा करके बनात लाला, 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 लुट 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 झाल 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 मुझे इतना अच्छा इडली ने बन पाता था क्याकि मैं कोशीज करते हैं फिर उतना अच्छे से नहीं हो पाता था पता ने कहा में श्टेक होता था अब कुछ नहीं करती हूँ फिर वह अच्छा बन भी जाता है जो आप देख भी रहें हैं अब इसलिए जादा बनता है जैसे 15-20 दिन में जब प्यूश लग्की का मन होता हु इसी साफ़े बना देती हूँ लिए फहले इतना ज्यादा नहीं बनता था जैसे दो-चार मैना में एक बार बने गया है तब ही बनता था अभी तो मेरे या जब मन होता है तब ही बन जाता है वैसे तो ज़ादातर सब किया बनता है, कोई-गर ऐसा होगा जिसके यह नई बनता है, थे प्यूश लगया वे डिखा लेंजिये, अब आपको पास करके दिखा देती हूँ, चटनी मने ज़्यादा करके दिया है, दाल कम दिया है, क्या कि दाल कम पसंद करके खाते हैं, चटनी तो और भी ले लेंगे, क्या कि प्यूशलकी को चटनी पो ज़्यादा पसंद आता है, पसंद तो मुझे भी आता है, आईस में दहीर डालने से थोड़ा सा और अच्छा कि दो तीन दिन का दूद ऐसी जाते रहता है अलग बीचे में गेप भी देती हूं नहीं लेती हूं पर्ला कतार छोड़ नहीं सकते अच्छा नहीं लगता रोज जोज नहीं लेंगे इसलिए मैंने ले लिया चड़ा दिया और उसका आइस क्रिम बना देंगे लिदी अपना क आइस क्रिम बना रही हूं कि जब से आम शुरू हुआ है तब से बहुत कम बनता है ज्यादा तर आम का जूस या फिर आम ही रहता है तो आइस क्रिम बहुत कम बन पाता है अज बहुत दिन बाद मैंने सोचा है कि आइस क्रिम बनाऊंगी मैंने आपसे बढ़के बात किया है पर दिदी जब अपना काम करें तो बाहर का आवाज बहुत ज्यादा आ रहा है तो अच्छा नहीं लग रहा था इसलिए मने अपना साइलेंट कर दिया आवाज वह जवर कर रही हूँ अभी जितना देर दूद गरम होगा उतना देर मुझे इंतजार करना पड़ेगा क्याकि गरम होने के बाद उसको गाड़ा करने के लिए कम से कम देर दो गंटा लगता है तो नहीं देर में इंतजार करूंगी फिर ठंडा करने के लिए रख दूंगी तो थोड़ी देर मां आ देती पर उन्होंने खाय नहीं है तो दूपर में भई खा लेंगे हमाने कपड़ा भी चेंज कर लिया है क्या कि सुबह जो मने कुर्टी पहना था भो दिन बाद आज मने कुर्टी पहना है क्या कि सुबह मेरे यहां का मोसम ठीक था थोड़ा बुंदा-बुंदी भी वह था मुझे लग रहा था कि मुझे अच्छा हो जाएगा पर अभी गर्मी हो गया है फिर कीचन में काम करो तो गर्मी लगता भी है तो पूरा पसीना पसीना में था इसलिए मैंने कपड़ा चेंज कर लिया है फिर यह कुर्टी पहनती हूं तो थोड़ा सा मुझे आराम मिलता है मेरा आदत भी होके है ज्यादा गर्मी है तब से मैं यही वाला कुर्टी पहनती हूं जो हाप आजू मने कट वाली है वाही वाला था बो दिन बाद वो वाला परना था तो मुझे बीच में निकालना पड़ा आए यह परनने कबाद मुझे थोड़ा आराम मिला है हालांके परने के विडियो अगरा आपको वीडियो जरासा पसंद आज वीडियो को लाइक कर दीजेगा चैनल के नहीं तो सब्सक्राइब कर दीजेगा कल मिलेंग अच्छी से निए वीडियो आगर बाई-बाई